आप दीक रहे हैं Network 33 राज कुमार के साथ तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर सुभा के चार बजी के करीब मैं और सोहिल बैक से अपने गाउं के लिए निकले ताकि सुर्ट ढलते ढलते हम दोनों गाउं पहुँच जाए मगर जैसे ही 10 से 11 बजे की धूप बहुत तेज होने लगी और 12 बस्ते बस्ते तो हालत इतनी ज़्यादा खराब हो गई कि हमें वहीं हाईवे के करीब बेडों की छाओं में बैक रोकने पड़ी फिर वहाँ पर तक्रीबन 15 से 20 मिनट आराम करने के बाद वहाँ से निकले और इसी तरह जगह जगह रुप कर चलने के कारण आदे रास्ते आदे आदे सूरज ढल गया वैसे तो हम काफी जादा लेट हो चुके थे मगर सूरज ढलने के कारण अब हमें गर्मी नहीं लग रही थी जिस पजह से मैं बड़ी ही स्पीड में बाइक भगाय जा रहा था कि तभी पीछे से किसी बड़ी सी गाड़ी ने हमें जोर से टक्कर मार दी और टक्कर लगते ही मैं और सोहिल बाइक से उचलते हुए सड़क पर जा गिरे सड़क पर गिरते ही मेरी आँखे बंद हो गई फिर जब मुझे होश आया तो मैंने देखा कि मैं किसी स्टेचर पर लेटा हुआ हूँ फिर जब मैंने अपने आसपास देखा तो पाया कि मैं किसी खंडर हो चुके अस्पताल के गेट के आगे स्टेचर पर लेटा हुआ हूँ और मेरे ठीक बंगल में सोहिल भी दूसरे स्टेचर पर लेटा हुआ है जब मैंने सोहिल को आवाज दी तो सोहिल ने कोई जवाब नहीं दिया सैद गो अभी होश में नहीं था मेरा पूरा वदन लहू लुहान हो रखा था मुझे उस वग ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर किन लोगों ने हम दोनों को वहां हाईवे से उठाया और इस खंडर में तब्दिल हो चुके अस्पताल के गेट के आगे इस्टेचर पर लेटा के चला गया मैं ये सोची रहा था कि अचानक ही सोहिल का इस्टेचर हिनने लगा और अपने आप ही वो इस्टेचर उस खंडर अस्पताल के अंदर चला गया हलंकि मैंने सोहिल को बहुत आवाज देते हुए कहा अरे सोहिल ओट हमें यहाँ से अभी निकलना पड़ेगा मगर वो मेरी बात सुनी नहीं पा रहा था उसके अंदर जाते ही अंदर से बड़ी ही अजीब अजीब सी आवाजें आने लगी वैसी तरावनी आवाजें मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी उस वक्त मैं इतना जाधा ढर गया था کہ मैं उस स्टेचर से उतर कर अस्पाल से दूर भाग जाना चाता था मगर मैं चाह कर भी उस स्टेचर से उतर नहीं पाया और कुछी दिर बाद सोहिल का इस्टेचर उस अस्पताल से बाहर आता हुआ नजर आया जब मैंने इस्टेचर की तरब देखा तो पाया कि अब उस इस्टेचर पर खोनी खोन लगा है और अब सोहिल भी नहीं है उस स्टेचर के बाहर आते ही मेरा स्टेचर भी आपने आप ही उस अस्पताल के अंदर जाने लगा था उस अस्पताल के और स्टेचर को बढ़ते देख मेरी दिल की धड़कने बहुती तेज हो गए पता नहीं अब मेरे साथ और कितना बुरा होने वाला था मैं ये तो जानता था कि अगर मैं भी सोहिल की तरह इस अस्पताल के अंदर पहुच गया तो मैं फिर कभी भी वापस नहीं आपाऊंगा ये सोच कर मैंने अपना पुरा जोल लगाया और उस चलते हुए स्टेचर से नीचे गिर पड़ा नीचे गिरते ही मैं धीरे धीरे किसी तरह सरकता हुआ अस्पताल से दोर आ गया फिर जब कुछ गंटों बाग सुबा हो गई तो वहां के लोगों ने मुझे दूसरे अस्पताल में भरती करवा दिया बाद में मुझे पता चला कि उस भोधिया खंडर अस्पताल में बहुत पहले कैई सारे डॉक्टरों की रहसमे तरीके से मौत हो गई थी जिसके चलते वो अस्पताल बंद कर दिया गया मगर उस अस्पताल के बंद होने के बावजूद उस अस्पताल से चीकने चिलाने की आवाजे आती कुछ लोगों का कहना है कि अस्पताल के तीन किलोमीटर के दैरे में अगर कोई भी एक्शिडेंट होता है तो वो आदमे अपने आप ही इसी अस्पताल में पहुँच जाता है तो दोस्तो इस कहाने में बस इतना है तब तक के लिए बाई ठीक क्यार